नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल सरल सिलाई A to Z में। आज आप सभी इस वीडियो में अस्तर वाला अरेब कट का डिज़ाइनर ब्लाउज़ बनाना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए हमारे पास दो कपड़े हैं, एक ये अस्तर वाला और ये ब्लाउज़ की पीस। अब ये जो अस्तर वाला कपड़ा है इसे खोल कर हम अच्छे से टेबल पर बिछा लेंगे। देखिए इसे बिछा लेंगे। ये देखिए इसकी चौड़ाई है और ये लंबाई है। अब हम इसको लंबाई की तरफ मोड़ेंगे और हमें ऐसा मोड़ना है कि सीने का चौथाई हिस्सा प्लस 2 इंच आ जाए। मतलब सीना 42 है तो 42 को 4 से भाग देंगे तो 10.5 आ जाएगा। 10.5 में 2 प्लस करेंगे तो 12.5 हो जाएगा। इतना हम ले लेंगे। ये देखिए डबल फोल्ड हमारा कपड़ा है। अब इसकी लंबाई नापेंगे। लंबाई आपको जितनी भी चाहिए उतनी प्लस 1 इंच हम ले लेंगे। हमें लंबाई 14 चाहिए तो 1 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए ले लेंगे। ये 15 इसकी लंबाई हो गई। अब जो कपड़ा का बंद हिस्सा है, ये देखिए कपड़े का जो बंद हिस्सा है वहाँ से हम 6 इंच चौड़ा और 6 इंच लंबा एक निशान लगाएंगे और देखिए ये बॉक्स बना लेंगे। अब जो कपड़े का खुला हिस्सा है वहाँ ले जाकर इसको मिला देंगे। अब आर्म होल का निशान लगाने के लिए 2.5 ऊपर से 2.5 बगल से और 1.5 इंच बीच से निशान लगाकर गोला बना लेंगे। अब कमर आपका जितना भी है उसका चौथा हिस्सा प्लस 2 इंच हम निशान लगा लेंगे। अब ये दोनों निशान को मिला लेंगे तिरछा। अब हम गले की डिज़ाइन बनाएंगे। इसके लिए हमें 3 इंच चौड़ा एक निशान लगाएंगे और लंबाई आपको जितनी भी चाहिए उतनी आप लंबाई ले लेंगी। अब ये एक बॉक्स बना लेंगे हम। अब हम इस पे जो डिज़ाइन हमें चाहिए तो वो डिज़ाइन हम इस पे बनाएंगे। हमें मटका डिज़ाइन चाहिए तो उसके लिए हम अगर डायरेक्ट नहीं बना पाएंगे तो पहले हम 3-3 इंच आर्म होल के साइड से नाप लेंगे। ऐसे 3-3 इंच नाप करके अब नीचे गोलाई में हम निशान लगा देंगे। ये देखिए मटके की तरह ये बन गया। अब इसे काट लेंगे हम।
अब काटने के बाद इसको बीच से फोल्ड करके कंधे के एकदम किनारे से 10 इंच लंबाई पर एक निशान एक तरफ और एक और निशान दूसरी तरफ हम 10 इंच लंबाई पर लगा लेंगे। ये हमारा पीछे का पोर्शन कट गया है। अब हम आगे निशान लगाएंगे। तो आगे निशान लगाने के लिए फिर से हम कपड़े को मोड़ेंगे और अब हमें ऐसा मोड़ना है कि पीछे वाला जितना भी चौड़ाई है उससे 1 इंच एक्स्ट्रा हो। मतलब पीछे वाला 12.5 कटा था तो इसकी चौड़ाई 13.5 होनी चाहिए और लंबाई उसकी 15 कटी थी तो इसकी 16 होनी चाहिए। तो एक एक इंच एक्स्ट्रा हमें बढ़ाकर आगे वाला कट करना है। नाप लेंगे हम, 1 इंच एक्स्ट्रा होना चाहिए। कपड़ा बिल्कुल भी बर्बाद ना हो इसीलिए हम 1 ही इंच एक्स्ट्रा काटेंगे और इसे अच्छे से सेट कर लेंगे नापने के बाद। अब इसको रख कर पीछे वाला हिस्सा एक एक इंच एक्स्ट्रा लेकर हम निशान लगा लेंगे। ये देख लीजिए 1 इंच एक्स्ट्रा है। आगे का गला आपको जितना भी चाहिए उतना आप नाप लेंगी। इसमें मुझे 6 इंच लंबा गला चाहिए आगे का, तो 6 इंच पर सीधा निशान लगाएंगे और इसे बंद हिस्से में मिलाकर गोलाई बना लेंगे। आर्म होल पीछे के हिसाब से आधा इंच एक्स्ट्रा कटेगा। ये गोलाई बना करके इसे भी हम काट लेंगे। अब देखिए कमर ऊंचाई 12 है तो 13 पर हम निशान लगाएंगे और एक सीधा लाइन बना लेंगे। अब कपड़े का जो बंद हिस्सा है वहाँ से आधा इंच एक्स्ट्रा ऊपर की तरफ लेते हुए हल्का गोल बना देंगे। अब हम कंधे के बीचों बीच से 9 इंच पर एक डॉट बनाएंगे। अब उसी डॉट से कपड़े के बंद हिस्से की तरफ 1.5 इंच छोड़ करके, आर्म होल की तरफ 1.5 इंच 2 इंच छोड़ करके और साइड की ओर 1.5 इंच छोड़ करके एक निशान लगाएंगे।
और नीचे की ओर भी हम 1.5 इंच छोड़ेंगे। तीनों साइड हमें 1.5 इंच छोड़ना है, लेकिन आर्म होल की तरफ हमें 2 इंच छोड़ना है। अब हम इसे काट लेंगे। ये देखिए, ये निशान हम दूसरे साइड लगाने के लिए इसको इसके ऊपर रख करके थोड़ा सा अपने नाखून से निशान लगा लेंगे। ये देखिए, हल्का हल्का निशान बन गया। इसी के ऊपर गाढ़ी लाइन हम बना लेंगे। अब इसको वापस से जोड़ते हुए ये हम काट लेंगे। अब कटिंग हो गई है। अब हम आस्तीन की कटिंग करेंगे। तो आस्तीन की कटिंग करने के लिए हम ये देखिए, आस्तीन के लिए पहले कपड़ा निकाल लेंगे। ये 2 कपड़े हैं आस्तीन के लिए, जिसकी लंबाई तो आपको जितनी भी चाहिए उतनी आप ले सकती हैं। मुझे 9 चाहिए थे तो 10 लिए हैं। और चौड़ाई जितना भी सीना है उसका डबल फोल्ड करके चौथाई हिस्सा आना चाहिए। अगर कपड़ा डबल फोल्ड है तो सीने का चौथाई हिस्सा इसकी चौड़ाई आनी चाहिए। अब इसके एक साइड से हम 3.5 इंच का एक निशान लगाएंगे, 3.5 इंच चौड़ा एक निशान लगाएंगे और इसे ऊपर की ओर हम मिला लेंगे। इसे ऐसे ऊपर की ओर मिला लेंगे। अब दूसरे साइड हम मोहरी का निशान लगाएंगे। मोहरी जितना भी है उसका आधा प्लस 2 इंच मार्जिन के लिए हम निशान लगा लेंगे और इसे मिला लेंगे। अब हम इसमें आस्तीन का शेप देंगे, हल्का गोल। अब हम इसे काट लेंगे। अब आधा इंच एक्स्ट्रा निशान लगाकर कपड़े का 2 आस्तीन पकड़कर हम आधा आधा इंच एक्स्ट्रा काट लेंगे। दोनों आस्तीन में आधा आधा इंच आगे की ओर एक्स्ट्रा होना चाहिए। ये देखिए, हमारी आस्तीन कट गई। अब हम गले में लगाने के लिए 2 या 1.5 इंच चौड़ी तिरछी पट्टी काटेंगे। 2-3 काट करके रख लेंगे।
अब हम हुक लगाने के लिए एक 2 इंच चौड़ी पट्टी काटेंगे, 2 इंच चौड़ी और 10 इंच लंबी, और एक ये ऐसे काट लेंगे। और जिसमें आई बनाते हैं उसको काटने के लिए हम इस कपड़े का यूज़ करेंगे। अब हम इस पर कपड़े के सीधे साइड पर हम जो पीछे का हिस्सा कटा है उसे बिछाएंगे। पहले हम देख लेंगे कि इसमें अगर बॉर्डर है तो बॉर्डर कमर की तरफ आए। सीधे साइड हम इसके बिछाएंगे क्योंकि पलटते टाइम ताकि ये सीधा रहे। अगर हम उल्टे साइड बिछाएंगे तो पलटने के बाद ये गलत हो जाएगा। तो हम सीधे साइड इसको बिछाएंगे और इस पर कच्ची सिलाई कर लेंगे चारों तरफ। और जो आगे वाला हिस्सा है वो हमें कपड़े के उल्टे साइड बिछाना है। ये देखिए, उल्टे साइड हमें आगे वाला हिस्सा बिछाना है। आस्तीन भी हमें कपड़े के सीधे साइड बिछानी है। आस्तीन और पीछे का हिस्सा हमें कपड़े के सीधे साइड पर बिछानी है और आगे वाला हिस्सा उल्टे साइड पर। ये देखिए, हो गया ये। अब हम यहाँ पर सिलाई कर लेंगे मशीन से। गले के साइड और नीचे कमर के साइड हम सिलाई करेंगे। आस्तीन में किनारे सिलाई करके पलट देंगे। अब देखिए, यहाँ हम मशीन चला लेंगे। छोटे छोटे कट्स भी लगा लेंगे ताकि पलटते टाइम सिकुड़े ना। कमर पे भी हम सिलाई चला लेंगे और इसे पलट लेंगे। पलट कर हम अच्छे से प्रेस कर लेंगे इसे। देखिए, प्रेस करने के बाद ये ऐसा लगेगा। यहाँ पर भी एक हम मशीन चला लेंगे, एक सिलाई यहाँ पे लगा लेंगे। ये देखिए, हम पक्की सिलाई इस पर चला लेंगे ताकि इसकी फिनिशिंग अच्छी आए। अब ये जो निशान लगाए थे उसे भी हम सिल लेंगे।
ये देखिए पीछे का हिस्सा हमारा सिल करके कंप्लीट हो गया है। अब ये आगे का हिस्सा हम सिलाई करेंगे। तो जितने भी चारों निशान लगे हैं उसको हम सिल लेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियो पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो आपको पसंद आएगी तो लाइक और कमेंट कीजिएगा। ये देखिए इसे भी हम जोड़ लेंगे। ये जो अरेब पट्टी थी इसके ऊपर से भी एक सिलाई चला लेंगे। नीचे से मोड़ करके थोड़ा सा हम ये भी सिल करके दोनों कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए हो गया, ऐसे ये दोनों सिल गया। अब हम जो हमारा दायां साइड है वहाँ पर हम 2 इंच चौड़ी पट्टी लगाएंगे और इसे ऐसे मोड़ करके पलट लेंगे। तो देखिए कैसे लगाना है हमें। इसे पहले ऐसे मोड़ करके 2 बार हम इस पर सीधी सिलाई चला लेंगे। इसे पलट करके किनारे की ओर हम सिलाई चला लेंगे। ये चारों तरफ हमें सिलाई चलाना है जिससे मजबूत हो जाए। आप चाहें तो किनारे तुरपन भी कर सकती हैं, लेकिन सिलाई चला देंगे तो ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। ये देखिए कंप्लीट हो गया। अब जो बायां हिस्सा है वहाँ पर हम ब्लाउज़ का कपड़ा जो है वो लगाएंगे, क्योंकि ये दिखता है, इसमें हम आई बनाते हैं। तो ये 1 इंच छोड़ करके इस पर हम एक सिलाई चला लेंगे। अब इसे ऐसे पलट करके, ये कपड़ा थोड़ा सा चंदेरी में है तो ये सिलाई करने में खसक रहा है, तो इस पर हम पहले एक बार ऐसे सिलाई मोड़ करके चला लेंगे, उसके बाद हम दोबारा सिलाई चलाएंगे। अब इसे पलटने के बाद हम इस पर किनारे 2 सिलाई चला लेंगे। अब ये देखिए हमारा दोनों हिस्सा कंप्लीट हो गया है। अब जो पीछे की डिज़ाइन है, पीछे की जो कटिंग है उसे हम जोड़ लेंगे। इसका दोनों कंधा हम जोड़ लेंगे। ये देखिए इस पर हम डबल सिलाई चला करके इसको मजबूती से हम जोड़ लेंगे। दोस्तों, आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी सरल सिलाई A to Z के नाम से फॉलो कर सकते हैं। वहाँ भी मैं ऐसे ही वीडियो अपलोड करती हूँ।
ये देखिए, ये एक्स्ट्रा जो निकला है कपड़ा उसे काट लेंगे। अब हम गला बनाएंगे। तो ये गले पर हम ये जो तिरछी पट्टी काटे थे हम 2-2 इंच चौड़ी, उसे हम इस तरीके से जोड़ लेंगे। ये देखिए कैसे जोड़ना है हमें, इसको ऐसे और फिर ऐसे दो बार मोड़ करके इस पर हमें सीधी सिलाई चला लेनी है। अब हम जो एक्स्ट्रा है धागा उसे काट लेंगे और इसे पलट करके इस पर भी हम सिलाई चला देंगे। आप चाहें तो तुरपन भी कर सकती हैं। ये देखिए दोनों गला हमारा ऐसे ही हम बना लेंगे। ये देखिए, अब आस्तीन हम बनाएंगे। तो आस्तीन की मोहरी के साइड हम सिलाई करके इसे पलट लेंगे। दोनों आस्तीन हम ऐसे ही कर लेंगे। आस्तीन में आप चाहें तो कोई डिज़ाइन भी जोड़ सकती हैं मोहरी पर, जैसे मैंने जोड़ी है। अब ये दोनों आस्तीन हम नाप करके जोड़ लेंगे। ये देखिए दोनों आस्तीन हमें जोड़ लेना है। जोड़ने के बाद हम ये जो ब्लाउज़ का सीधा हिस्सा है वहाँ पर एक सिलाई चला लेंगे एकदम किनारे पर। दोनों आस्तीन जोड़ने के बाद हम सीधी सिलाई चलाकर, ये देखिए हो गया। अब हम इसे उल्टे साइड पलटेंगे। उल्टे साइड पलटने के बाद हम इसे टेबल पर अच्छे तरीके से बिछा लेंगे। देखिए इसे ऐसे ही रख करके अच्छे से हमें बिछा लेना है, अच्छे से पलट करके। अब हमें निशान लगाना है फिटिंग का। तो फिटिंग का निशान लगाने के लिए इसको बीच से ऐसे मोड़ देंगे। अब सीने पर हम निशान लगाएंगे। तो आपका सीना जितना भी है उसका चौथाई हिस्सा ले लेंगे, मतलब सीना 42 है तो उसको 4 से भाग देंगे तो 10.5 आ जाएगा। कमर आपका जितना भी है उसका चौथाई हिस्सा, ऐसे तिरछा निशान लगा लेंगे और मोहरी जितना भी उसका आधा हम निशान लगा लेंगे।
एक ऐसे हम निशान लगा सकते हैं, ऐसे मोड़ करके, और आप चाहें तो खोल कर भी निशान लगा सकती हैं। तो ऐसे हुक वाली पट्टी पर रख करके सीने का चौथा हिस्सा और कमर का चौथा हिस्सा दोनों निशान लगा के तिरछा, और ये जो मोहरी उसका आधा। अब इन तीनों निशान को हम सीधा मिला लेंगे और इस पर सिलाई चला लेंगे। डबल सिलाई हम चलाएंगे ताकि ये मजबूत हो। ये देखिए हमारा ब्लाउज़ कंप्लीट हो गया है। आप चाहें तो इसका जो गला है वहाँ पर लैश भी लगा सकती हैं गले पर, और जो मोहरी है वहाँ पर भी आप लैश लगा लेंगे तो ये दिखने में बहुत सुंदर लगेगा। यहाँ पे लैश लगाना है और कमर पर भी निशान लगा करके अब हम नाप के बताते हैं कि ये कैसा कितने इंच का बना है। तो ये देखिए 21 का दुगना 42, 42 इंच सीने का बना है। हमारी मोहरी 12 थी, लंबाई इसकी 14 थी और इसका गला 6 था। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।